बात करेंगे यहां से अब कच्चे तेल की। तो देख रहे हैं कि कच्चे तेल में WTI इस वक्त $113 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 2.5% से ज्यादा की बढ़त है। ब्रेंट crude oil $116 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 3% की बढ़त के साथ। देख रहे हैं कि जो ब्रेंट crude oil है अब वो एक नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है। कल के कारोबारी सत्र में हमने देखा था कि ब्रेंट crude oil $110 के पार निकला था, अभी भी देख रहे हैं कि $110 के पार है, लेकिन अब एक नया रिकॉर्ड लगा दिया है, $116 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है Brent crude oil. Brent crude oil में देख रहे हैं जोरदार बढ़त के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है। WTI भी $113 के आसपास ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि बुधवार के दिन यानी कि बीते कारोबारी सत्र में ओपेक और उसके सहयोगी देशों की बैठक हुई थी, ओपेक की मीटिंग थी, जिसमें उन्होंने रशिया यूक्रेन के बीच जो तनाव चल रहे हैं, जो क्राइसिस चल रहे हैं, उसको देखते के बावजूद भी कच्चे तेल का जो उत्पादन है वो बढ़ाने का फैसला नहीं लिया है।
मैम फिर ये डिलीवरी वाले।
उनका कहना है कि वो अपने जो पहले वाला प्लान था 4 लाख बैरल प्रतिदिन वाला जो प्लान था कच्चा तेल का उत्पादन का, उसी पर ही स्टिक टू रहेंगे, उसी पर ही कायम रहेंगे। इसकी वजह से देख रहे हैं कच्चे तेल के जो दाम है उनमें और ज्यादा तेजी देखने को मिल रही है। कच्चा तेल लगातार आग पकड़ता जा रहा है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर कच्चे तेल में क्या करके चलना सही रहेगा, जान लेते हैं रूपा जी से। रूपा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
जी शुक्रिया।
रूपा जी, कच्चा तेल देख रहे हैं एक के बाद एक रिकॉर्ड हाई लगाता नजर आ रहा है। कल के कारोबारी सत्र में भी देखा था हमने कच्चा तेल लाइफ टाइम हाई पर था, आज एक नया रिकॉर्ड लगा दिया है ब्रेंट crude ने, $116 के पार निकल चुका है, लाइफ टाइम हाई पर चल रहा है। WTI भी पीछे नहीं है इस रैली में, $113 पर WTI भी है। आपकी क्या राय रहेगी और आपको क्या लगता है, क्या अब कच्चा तेल यहां से $120 के भी पार जा सकता है और उसका असर चुनाव खत्म होने के बाद पेट्रोल डीजल की कीमतों पर कितना देखने को मिल पाएगा?
देखिए, अभी जहां तक कच्चे तेल की तेजी की बात है, ये कंटिन्यूशन में बनी रह सकती है और बिल्कुल एक्सपेक्टेड है कि $120 तक ऊपर जा सकता है, क्योंकि आज भी एक अच्छी खासी रैली देखने को मिली है और प्राइसेस अपसाइड मोमेंटम में ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं। और जहां तक देखा जाए रूस के अंदर, रूस जो है वो कह सकते हैं कि दूसरे नंबर पर आता है प्रोडक्शन के मामले में, और सऊदी जो है वो तीसरे नंबर पर आता है और अमेरिका सबसे ज्यादा प्रोडक्शन करता है। और इस वॉर के चलते अब एक्सपेक्टेड यही है कि रूस के ऊपर कई तरह की पाबंदियां लग सकती हैं, जिसके चलते सप्लाई पर असर पड़ता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि रूस जो है वो दूसरे यूरोपियन कंट्रीज को काफी बड़ी मात्रा में सप्लाई करता है, तो इसके चलते एक्सपोर्ट के ऊपर इम्पैक्ट आ सकता है और सप्लाई डिस्टर्ब हो सकती है, जिसकी वजह से कीमतें कंटिन्यूशन में बढ़ती हुई दिखाई भी दे रही हैं और आगे भी ये रुझान बना रह सकता है, क्योंकि अभी जिस तरीके की स्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है वहां पर कोई भी ईज ऑफ आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, जिसके चलते लगातार हम देख रहे हैं कि प्राइसेस ऊपर आते हुए नजर आ रहे हैं और crude जो है $100 के ऊपर सस्टेन करना बहुत बड़ी बात है कि $100 के ऊपर सस्टेन कर रहा है और अब यहाँ से $120 की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है।
जी
तो जो फंडामेंटली मार्केट जो है वो काफी सपोर्टिव है, इसके चलते एक्सपेक्टेड है कि कोई बड़ी बात नहीं होगी डोमेस्टिक मार्केट में अगर crude 9000 के स्तर को भी छू दे और यानी कि विदेशी बाजारों की अगर बात करें तो $120 से लेकर $140 की भी रेंज बनती हुई दिखाई दे सकती है। अगर इस तरीके की जियोपॉलिटिकल टेंशन और ज्यादा गहराती है तो सबसे ज्यादा असर जो है वो पेट्रोलियम इंडस्ट्री पर पड़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो मुझे लगता है कि crude में बाइंग में रहना चाहिए, लेकिन ये लेवल्स भी काफी ऊपरी स्तर हैं, तो जो भी करेक्शन आए उस करेक्शन के अंदर आप इसमें बाइंग करके चल सकते हैं।
जी।